नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का A.S. ACADEMY में। और दोस्तों आपके लिए आज हम इस वीडियो में लेकर आए हैं भूगोल के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों यदि आप MP police की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। देखने के बाद वीडियो यदि आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन क्रमांक पहला। दोस्तों पहले क्वेश्चंस में लिखा है कि निम्नलिखित में से सबसे छोटा महासागर कौन सा है। हमें यहाँ पर सबसे छोटा महासागर बताना है। तो छोटा महासागर कौन सा होगा हमारा हमारा यहाँ पर अटलांटिक महासागर, आर्कटिक महासागर, हिंद महासागर और प्रशांत महासागर। तो दोस्तों हमारा जो ऑप्शन यहाँ पर होगा बी आंसर राइट होगा, यानी आर्कटिक महासागर हमारा सबसे छोटा महासागर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सतह क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व की सबसे बड़ी ताजे मीठे पानी की झील कौन सी है। यहाँ पर हमारे जो सतह के क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व में यानी वर्ल्ड में सबसे बड़ी ताजे यानी मीठे पानी की झील कौन सी है? कैस्पियन सागर है, एरी झील है, या वोल्खस झील है, या सुपीरियर झील है। तो ये बहुत ही शानदार और अच्छा आंसर है। मैं आपको बता दूं सुपीरियर झील जो हमारी है इसमें सबसे बेहतर ताज़ा और मीठा पानी पाया जाता है, इसलिए हमारा ऑप्शन डी आंसर की तरफ जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व में सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? विश्व में सबसे बड़ा डेल्टा, डेल्टा की बात करेंगे तो हमारा नील डेल्टा है, सुंदरबन डेल्टा है, मेकांग डेल्टा है या लीना डेल्टा है। तो ध्यान रखिएगा इसमें सबसे बड़े डेल्टा पर यदि हम बात करें तो सुंदरबन हमारा सबसे बड़ा डेल्टा है, तो ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चांद का गुरुत्वाकर्षणीय खिंचाव, जो चांद का गुरुत्वाकर्षणीय खिंचाव है, जो ग्रेविटेशनल पुल बोलते हैं, वो क्या है? पृथ्वी के खिंचाव का वन बाय सिक्सवा भाग है, या पृथ्वी के खिंचाव का वन बाय फोर्थवा भाग है, या पृथ्वी के खिंचाव का वन बाय एटवा भाग है, या पृथ्वी के खिंचाव का वन बाय टेन वा भाग है। तो दोस्तों इसमें आपका आंसर क्या होगा? पृथ्वी के खिंचाव का वन बाय सिक्स वा भाग, option A answer is right होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम सर्पिल प्रकार की जिस मंदाकिनी यानी गैलेक्सी के बाह्य किनारे पर रहते हैं उसे हम क्या कहते हैं? जैमिनी, उर्सा मेजर, आकाश गंगा या फिर लियो। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा? हमारा आकाश गंगा यानी मिल्की वे होगा। आकाश गंगा हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा, तो हम लोग सी आंसर की तरफ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हीराकुंड परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? जो हीरा हीराकुंड परियोजना है वो हमारी कौन से नदी पर स्थित है? महानदी, दामोदर नदी, ब्रह्मपुत्र या नर्मदा? तो ध्यान रखिएगा इसमें हमारा जो हीराकुंड परियोजना है वो महानदी पर स्थित है। तो ऑप्शन हम ए की तरफ जाएंगे, ठीक है, महानदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, घाना पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? जो घाना पक्षी अभ्यारण्य है गुजरात, उत्तर प्रदेश, असम या फिर राजस्थान। तो इसमें हम डी की तरफ जाएंगे, ऑप्शन हमारा डी आंसर राइट होगा, यानी राजस्थान में हमारा घाना पक्षी अभ्यारण्य स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित देश राजधानी जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही तौर पर मेल नहीं खाता? यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले उसका देश का नाम दिया गया है, उसके बाद में उसकी राजधानी दी गई है। तो यहाँ पर हमें देखना है कि कौन से देश की राजधानी यहाँ पर मेल नहीं खाती है। तो ऑप्शन ध्यान से समझिएगा, जमैका की किंगस्टन, या फिर आपकी न्यूजीलैंड की वेलिंग वेलिंगटन है, उत्तर कोरिया की सियोल है, अफगानिस्तान की काबुल है। तो ध्यान रखिएगा जो उत्तर कोरिया की राजधानी है वो सियोल नहीं है, तो ऑप्शन सी की तरफ जाएंगे, option C answer is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बराबर की गुफाएं कहाँ पर हैं? जो बराबर की गुफाएं हैं वो कहाँ पर हैं? जम्मू और कश्मीर, बिहार, हिमाचल प्रदेश या उत्तराखंड। तो हम इधर पे जाएंगे दोस्तों बिहार की तरफ कि बराबर की जो गुफाएं हैं वो हमारी बिहार में हैं, तो ऑप्शन बी आंसर सही रहेगा आपका। एपी सेंटर शब्द का उपयोग खाली स्थान के वर्णन के लिए किया जाता है। जो एपी सेंटर शब्द है इसका हम किसके लिए करते हैं? किसके लिए करते हैं? समुद्री तरंग, सुनामी, भूकंप या ग्लेशियर। हम इधर पे जाएंगे भूकंप की तरह, क्योंकि एपी सेंटर शब्द का जो प्रयोग किया जाता है वो भूकंप के वर्णन के लिए किया जाता है, तो सी आंसर is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा राज्य भारत में ऊनी सामानों का प्रमुख उत्पादक है? यहाँ पर बात कही जा रही ऊनी सामानों, मतलब ऊनी कपड़ों का सबसे ज़्यादा उत्पादक कौन से राज्य में होता है भारत के? पंजाब, हरियाणा, गुजरात, उत्तर प्रदेश। तो बताएंगे हम यहाँ पर किधर जाएंगे? हरियाणा की तरफ जाएंगे, यानी option B answer is right होगा, क्योंकि राज्य में ऊनी सामानों का जो प्रमुख उत्पादक है वो हमारे हरियाणा साइड होता है। ठीक है, तो ऑप्शन बी आंसर राइट होगा।
नेक्स्ट, बनिहाल किस राज्य का एक महत्वपूर्ण पहाड़ी दर्रा है? जो बनिहाल है यह किस राज्य का एक महत्वपूर्ण पहाड़ी दर्रा है? जम्मू एंड कश्मीर का, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड या सिक्किम? तो इधर पे हम जाएंगे जम्मू एंड कश्मीर की तरफ, क्योंकि जो बनिहाल हमारा है वो जम्मू एंड कश्मीर राज्य का एक महत्वपूर्ण दर्रा है। तमिलनाडु का कलपक्कम किसके लिए प्रसिद्ध है? तमिलनाडु में आपको पता होगा कि जो कलपक्कम है वह किसके लिए प्रसिद्ध है? तेल शोधन के लिए, एटॉमिक पावर स्टेशन के लिए, चावल उत्पादन के लिए, हाइडल पावर स्टेशन के लिए। तो इसका जो सही आंसर कौन सा होगा? एटॉमिक पावर स्टेशन के लिए कलपक्कम काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है। तो ऑप्शन बी की तरफ हम जाएंगे। नेक्स्ट, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टाई मैदान है। विश्व का जो सबसे बड़ा डेल्टाई मैदान कौन सा है? मेसोपोटामिया का मैदान है, गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान है, इरावती का मैदान है या टाइग्रिस you Euphrates का मैदान है। तो हम इधर पे गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान है, ये सबसे बड़ा मैदान है, ध्यान रखिएगा, डेल्टाई मैदान है गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान। गिरते हुए जल से उत्पन्न बिजली को क्या कहते हैं? जैसे आपको पता होगा जब जल गिरता है ऊपर झरने से गिर रहा है, कहीं से गिर रहा है, और उसके द्वारा जो बिजली उत्पन्न होती है उसको हम क्या कहते हैं? Geothermal power, thermal power, hydroelectricity या गैर पारस्परिक ऊर्जा। तो हमारा इधर पे आंसर क्या होगा? हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, यानी option C answer is right होगा। रबड़ के प्रमुख बागान जो कहाँ पाए जाते हैं? रबड़ होता है जिसको हमारे रबर होते हैं, जिसे बनते हैं ना, वो कहाँ उसके प्रमुख बाग पाए जाते हैं? मलेशिया, कनाडा, अलास्का, मैक्सिको। तो आपका जो सही आंसर होगा इसमें दोस्तों हम बी की तरफ जाएंगे, यानी कनाडा की तरफ। कनाडा में इसके बागान पाए जाते हैं। देहरादून इनमें से किसका एक अंश है? हिमाद्री, हिमाचल प्रदेश, शिवालिक या गढ़वाल पर्वत। तो देहरादून में आपको बता दूं जो शिवालिक है उसका एक अंश है, जिसको हम शिवालिक बोलते हैं। तो ऑप्शन सी की तरफ जाएंगे। देखिएगा कम समय में बिल्कुल ज़्यादा क्वेश्चंस कराने की मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ। इस तरीके से नहीं लगेगा कि यार इतना समय लग रहा है, क्वेश्चंस इतने कम हो रहे हैं, इसीलिए लाइव क्लासेस मैं नहीं लेकर आया अभी, क्योंकि लाइव क्लास में काफ़ी समय लगता है। नेक्स्ट है, पश्चिमी तटीय पट्टी के दक्षिणी प्रसार को कहा जाता है, क्या कहते हैं? कन्नड़, कोंकण, दक्षिण सरकार या मालाबार। तो हमारा जो आंसर होगा हम डी की तरफ जाएंगे, मालाबार कहते हैं। पश्चिमी तटीय पट्टी के दक्षिणी प्रसार को क्या कहा जाता है? मालाबार कहा जाता है। Option D answer is right रहेगा।
भागीरथी और अलकनंदा नदियां कहाँ मिलती हैं? जो भागीरथी और अलकनंदा नदी हैं ये दोनों कहाँ? हरिद्वार में, देवप्रयाग में, देहरादून या गोमुख में। तो इधर जो सही आंसर होगा देवप्रयाग की तरफ हम जाएंगे तो option B answer is right होगा, क्योंकि अलकनंदा और भागीरथी दोनों नदियां देवप्रयाग में मिलती हैं। मानसून शब्द को कहाँ से लिया गया है? जो मानसून शब्द है लैटिन भाषा से या लैटिन के शब्द से, उर्दू शब्द, संस्कृत या अरबी। तो जो मानसून शब्द लिया गया है दोस्तों, मैं आपको बता दूं बहुत ही सिंपल है। तो हम जाएंगे ऑप्शन डी की तरफ जाएंगे, ऑप्शन अरबी से लिया गया है, ठीक है, मानसून शब्द। निम्नलिखित में से भारत की कौन सी नदी पश्चिम घाट से नहीं निकलती है? कावेरी, गोदावरी, कृष्णा और गंगा। तो हम कहाँ जाएंगे इसके आंसर की तरफ जाएंगे दोस्तों, गंगा की तरफ जाएंगे। तो option D answer is right होगा, क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव आंसर बताना था कि कौन सी नदी हमारी पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है, तो गंगा हमारी नहीं निकलती। निम्नलिखित में से लीबिया, घाना और केन्या की राजधानियों का सही अनुक्रम कौन सा है? लीबिया, घाना और केन्या की राजधानियों का सही अनुक्रम कौन सा है? यानी पहले लीबिया की राजधानी, फिर घाना की राजधानी और फिर केन्या की राजधानी। तो हम इधर पे जाएंगे दोस्तों, मैं पूरा पढ़ के क्या बताऊं आपको। त्रिपोली यानी जो लीबिया की राजधानी है वो त्रिपोली है। इसके बाद आपकी घाना की राजधानी आकरा है और केन्या की राजधानी नैरोबी है, ठीक है। तो ऑप्शन हम सी की तरफ जाएंगे। नेक्स्ट, प्रेयरी घास का मैदान कहाँ है? जो प्रेयरी घास के मैदान हैं उत्तरी अमेरिका, भारत, अफ्रीका या ऑस्ट्रेलिया। तो ट्वेंटी थर्ड में हम जाएंगे उत्तरी अमेरिका में। प्रेयरी घास के मैदान कहाँ हैं? ये अमेरिका में है, उत्तरी अमेरिका में। चलिए, निम्नलिखित में से कौन विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध का उत्पादन देश है? सबसे ज़्यादा दूध उत्पादन कौन से देश में होता है? भारत में, डेनमार्क, ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड। तो दोस्तों हम भारत की तरफ जाएंगे क्योंकि भारत में दूध का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि गाय भैंस हमारे भारत में सबसे ज़्यादा होती है। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा ऊंचा पठार है? ऊंचा पठार की बात कही जा रही है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको बिल्कुल दिमाग में आ चुका होगा कि पामीर का पठार हमारा सबसे बड़ा पठार है। तो ऑप्शन बी की तरफ जाएंगे, option B answer is right होगा, ठीक है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता रहा हूँ, कोई ऐसा क्वेश्चंस नहीं मिलेगा जो आपको परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण ना लगे। मध्य पाषाणी शैल चित्रकारी भीमबेटका एक यूनेस्को विश्व विरासत स्थल किस राज्य में स्थित है? जो भीमबेटका कहाँ स्थित है ये तो आप सभी को पता होगा, मध्य प्रदेश के निवासी हैं तो यार मध्य प्रदेश में ही है, है ना। Option A answer is right रहेगा आपका।
भारत में कुल कृषि योग्य भूमि का कितना प्रतिशत सिंचित भूमि है? भारत में जो कृषि योग्य भूमि है उसमें से कितना प्रतिशत भूमि है जो भारत की सिंचित है, जिसको पानी मिल सकता है, वो है हमारी दोस्तों 35%। ठीक है। भारत में बिजली उत्पन्न करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कच्चा माल क्या है? भारत में जो बिजली उत्पन्न करते हैं सबसे कच्चा माल क्या है? कोयला, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, यूरेनियम। तो आपको इसका भी आंसर बहुत जल्दी पता हो जाना चाहिए वैसे, कोयला, क्योंकि कोयला हमारे यहाँ मैक्सिमम निकलता है। निम्नलिखित में से भारत के किस संघ स्थापित प्रदेश में सर्वाधिक प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व है? पुदुचेरी, लक्षद्वीप, दिल्ली या चंडीगढ़। किस संघ शासित प्रदेश में सर्वाधिक प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व है? तो कौन से राज्य में होगा? दिल्ली में है, यानी option C answer is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा बंदरगाह शहर नर्मदा नदी के तट पर बसा है? कौन सा बंदरगाह शहर है जो नर्मदा नदी के तट पर बसा हुआ है? तो इसका सही आंसर कौन सा होगा दोस्तों? कांडला, बहरावल, भरूच, इनमें से कोई नहीं। कौन सा बंदरगाह शहर जो नर्मदा नदी के तट पर बसा हुआ है वो भरूच है। और भरूच आपका गुजरात में है और गुजरात में भरूच है, उसके बाजू में एक दहेज जगह है, वो बहुत अच्छी जगह है, मैं वैसे वहाँ पर रहा हूँ और ये आंसर बिल्कुल सही है। तो दोस्तों हमारे यहाँ पर 30 क्वेश्चंस जो थे वो कंप्लीट हो गए हैं। अब मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि आपके मन में कोई सवाल है, कोई भी प्रश्न आता है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। और मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग 3 के नोट्स हमारे यहाँ से दिए जा रहे हैं, उसी प्रकार से अब हम MP police के नोट्स तैयार कर रहे हैं और MP police के नोट्स दोस्तों आपको बहुत ही जल्दी मिल जाएंगे, जिसकी तैयारी चल रही है। और आप MP police के नोट्स मंगाने के लिए nine triple one seven double five zero three nine इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर लीजिएगा, आपको सारी डिटेल मिल जाएगी और नोट्स आपके घर पे 3 से 4 दिन में पहुंच जाएंगे, जो आपको सफलता के बहुत ही करीब लेकर जाते हैं। क्योंकि दोस्तों कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, इसलिए आपके लिए एक अच्छा मटेरियल होना भी आपके पास बहुत ही ज़रूरी है। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अच्छे से रहिएगा। God bless you.